सभी को सादर्शुद्धात में वंदन आज की सुनगण मैसेज में स्री पद्मनंदी पंच विन्शिति का ये एक चल्डानी योग का ग्रंथ है इसमें दानोपदेश के प्रकरण की 34-35 गाथा का सार रूप में यहाँ पर मैसेज में दिया गया है इसे समझते हैं मैसेज योग की संपदा के होने पर भी तथा मुनी के घर आने पर भी जिस मनुष्य की बुद्धी दान देरे में उससाहित नहीं होती अर्थात जो दान देना नहीं चाहता वह मुर्ख पुरुष खदान में मिले हुए अमुली रतनों को छोड़ कर व्यर्थ पाताल की भूमी को खोदता है इसका अर्थ इस तरीके से लेना है कि जैसे जो मनुष्य सूपात्र जो महा मुनी राजे दिगंबर मुनी राजे वह सूपात्र है उन्हें तो दान नहीं देता वो घर चल कर आए फिर भी तो उसके जैसा अभागा कौन होगा ऐसे दान की महिमा को बताया जा रहा है आगे लिखाए जो मनुष्य चिरकाल में समुद्र में पड़ी हुई मनी के समान इस संसार में उत्तम मनुशत्यव धन और जिनेंद्र भगवान की आग्या को प्राप्त कर भी उत्तमादी पात्र को दान नहीं देता वो मुर्ख मनुष्य तूटी फूटी नाओ पर चड़ कर बहुत से रतनों को साथ में लेकर दूसरे दीप में जाने के लिए समुद्र में प्रवेश करता है ऐसा समझना चाहिए कि जैसे मनुष्य जन्म मिला जिन्वानी का सायोग मिला जैन धर्म मिला फिर भी यदि कोई पुरुशार्थी होकर और धर्म को ग्रहन नहीं करे तो उसके जैसा अभागा कौन है उधारण से समझते हैं कि घर में बहुत सारा भोजन है उसके बाद भी यदि कोई बाहर जाकर भीक मांगे या भूका रहे तो उसके जैसा मुर्ख पुरुश कौन होगा ऐसा यहाँ पर बता रहे हैं कि जिनेंद्र देव का जिन साशन मिला है वो चिंता मनी रत्न के समान है लेकिन फिर भी मनुष्य वो इस अमोल्य जिन तत्व को नहीं समझ कर और अपना समय व्यर्थ में बाहर की क्रिया कलापों में व्यर्थ गवाता है इस प्रकार सच्चे देवशास्थ गुरु को नहीं पहचानता सूपात्र को नहीं जानता क्योंकि सूपात्र दान का फल सरगादिक गतियों का कारण है अब्युदे सुक का कारण है सूपात्र के दान की फल में नियम से सरगादिक ही गतियां प्राप्त होती कभी कुमरण नहीं होता फिर भी वो ऐसे सूपातरदान के फल को नहीं समझता है आज की रत्नकणिका में स्री छडाला जी की चौथी धाल का सारांश लिया है बहुती सुंदर छडाला जी गरंत है जिसे जैनागम की कुणजी भी कहा है लिखते हैं निश्चे सम्यक चारितर ही सच्चा चारितर है ऐसी श्रद्धा करना तथा उस भूमिका में जो श्राबक और मुनीवरत के विकल्प उठते हैं वह सच्चा चारितर नहीं है चारितर में होने वाला दोश है क्योंकि जो सच्चा चारितर है उसमें क्या विकल्प नहीं होंगे निर्विकल्प दशा में को सच्चा चारितर कहा है किन्तु उस भुमीका में वैसा राग आये बिना नहीं रहता और उस सम्यक्त्व ऐसा राग नीमित्थ होता है उसे सहचर मानकर व्यवहार चारितर कहा है व्यवहार चारितर को सच्चा सम्यक चारितर मानने की श्रद्दा छोड़ देना चाहिए यहाँ पर सम्यक चारितर और व्यवहार चारितर का भेद करके बताया गया है तो जो निश्चे चारितर वो एक मात्र अपनी आत्मा का अपने शुद्धात्मा में ही रमण करना उसको शुद्धो पयोग दशा को निश्चे चारितर कहा गया है जो साथवे आटवे गुणस्थान वाली भूमी का है उसे निश्चे चारितर को बताते हुए ऐसे यहाँ पे चौथी ढ़ल में चारितर के बहुत सुंदर चर्चा किये सम्यक चारितर की निश्चे और वेवा करना सम्यक चारितर है तो सम्यक चारितर की दशा में जो शुद्धो पयोग दशा है जहां पर ध्यान ध्याता और धे का भी विकल्प नहीं रहे याने एकदम पूर्ण निर्विकल्प दशा उसी दशा को सम्यक चारितर नाम दिया है जैसे अभी मैंने बताया विवार चार जानने के लिए है जो चारित्र आत्मा में लीनता होगी जब लीनता में भेद नहीं होगा क्योंकि भेद आएगा तो वो विकल्प हो जाएगा इसलिए निर्विकल्प दशा में जो शुद्ध आत्मा की ही परिणती चल रही है आत्मों मुखी दशा उसका नाम सम्मेक चारित इसे के विपरी देखे तो कूपात्रदान दुर्गती का कारण है जैसे कूभोग भुमी के जीवों में उत्पन्न होना इस प्रकार करुणा दान का कोई फल नहीं है इसके लिए बहुत अच्छा एक धारण आता है कूपात्रदान यानि शव को शंगार करना शव को मंडाने की तरह है शव को कितना भी शंगारित करो उसका कोई फल नहीं मिलने वाला उसी तरीके से यह कूपात्रदान है जो दुर्गती का कारण है इस प्रकार कूपात्रदान करने से बचना चाहिए और हमेशा सूप आतरदान करने की ही प्रेड़ना लेनी चाहिए आज की इन संदेशों में से आये वे कुछ प्रश्णों का आप आंसर खोजने का प्रयास करें कितना आपको समझ में आया जितना समझ में आया उतना आप कमेंड बॉक्स में लिख कर बताएं यदि नहीं आया है तो आप हमसे फिर से प्रश्ण कर सकते हम आपको समाधन करने की कोशिश करेंगे और इसी तरह आप अपने अंतर में सम्मिक दर्जन, सम्मिक ज्यान, सम्मिक चारित्र की प्राप्ती करें अंतर में सम्मिक चारित्र को धारन करने की योगिता लाएं भूमी का बनाएं उसी के रूप आचरन करें ऐसी पवित्र भावना के साथ आप सभी को सादर जय जिनेंद्र